शुक्र तुला राशि में प्रवेश कर रहे हैं। एक सितंबर से स्वग्रही होकर शुक्र तुला राशि में प्रवेश करेंगे, जो आपकी जिंदगी बदल सकता है। तुला राशि वालों की जिंदगी में रोमांस, प्रेम की अधिकता हो जाएगी। इस समय में आपको लग्जरी आइटम्स मिलने के बहुत ज़्यादा संभावनाएं बनती हैं। आप ज़मीन खरीद सकते हैं, जिनकी विवाह की समस्या चल रही थी वह दूर होगी, जिनका पति से मन मुटाव चल रहा था वह दूर होगा, और जो ज़िंदगी में कुछ लग्जरी आइटम पाना चाहते थे उनको मिल जाएगी। ज़रूरत है इस समय में थोड़ा बहुत खर्चा करने की, क्योंकि जैसे ही आप खर्चा करेंगे आपको इस समय में बहुत लाभ मिलने लगेगा, आपकी ज़िंदगी मधुर होने लगेगी, आप ज़िंदगी में आगे बढ़ने लगेंगे। ज़मीन के जायदाद बनेंगे, शादी संबंधी सभी कार्य बनेंगे, आपके रुके हुए कार्य बनेंगे, नया बिजनेस कर सकते हैं। चारों तरफ से खुशियां आपको मिलने वाली हैं। इस समय को बेहतर करने के लिए आपको कुछ एक उपाय करने चाहिए। उपाय में एक तो आपको अंडरगारमेंट्स वाइट पहनने चाहिए, सफ़ेद रंग के अंडरगारमेंट्स पहने। अपने प्राइवेट पार्ट्स को रोजाना दही से धोएं। प्राइवेट पार्ट्स डेली आप दही से धोना शुरू कर दीजिए, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। और दही दान करना शुरू कीजिए, डेली आप दही दान कीजिए, जितना आपका दिल करे उतना किसी गरीब को दान दे दिया करें। इन सब से आपको बहुत राहत मिलेगी। और शुक्रवार के दिन यदि पॉसिबल हो तो आप सफ़ेद रंग के कपड़े पहने, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। ये जो मैं उपाय बता रहा हूँ ये आपको बहुत लाभ देंगे। ये जो उपाय बता रहा हूँ ये आपको सुख शांति देंगे, क्योंकि तुला राशि में शुक्र बहुत ही अच्छे ढंग से प्रवेश कर रहे हैं, जो आपको बहुत लाभ दे सकते हैं। परंतु यदि आपके कार्य नीच होंगे तो शुक्र यहाँ पर आपको परेशान कर सकते हैं। जैसे वृष राशि है, वृष राशि यदि शराब लेते हैं, यदि नॉनवेज लेते हैं तो उनको बहुत अधिक प्रॉब्लम यहाँ पर हो सकती है, उनकी सेहत खराब हो सकती है। ऐसे ही तुला राशि वाले यदि नशा करेंगे तो उनको यहाँ पर प्रॉब्लम आने के संकेत मिलते हैं, परंतु यदि वह नशा आदि नहीं करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इस समय में आपके रिलेशन बनने की संभावना है, यानी कोई बाहरी व्यक्ति आपको प्रपोज कर सकता है। आपका ध्यान बाहर ऑपोजिट सेक्स की तरफ जा सकता है। यदि आप कुंवारे हैं तो आप रिलेशन में आ जाएंगे, यदि शादी करने वाले थे शादी हो जाएगी, यदि आप किसी को प्रपोज करने वाले थे तो आप कर देंगे, यदि आप शादीशुदा हैं तब भी आपको कोई प्रपोज करेगा, यदि आप शादीशुदा हैं तब भी आपके संबंध किसी बाहरी व्यक्ति से बनने की संभावनाएं बहुत अधिक हैं। तो ध्यान रखिएगा, आप चाहे अपने आप को कितना भी बचाएं, लेकिन बाहर के व्यक्ति आपकी तरफ आकर्षित होंगे और आपको पाना चाहेंगे। ये शारीरिक आकर्षण होगा, यानी आपके शरीर को पाने के लिए बहुत सारे लोग आपकी तरफ बढ़ेंगे और यदि आप उनको पॉजिटिव रिस्पॉन्स देते हैं, लिफ्ट देते हैं, तो आपकी बदनामी होने के चांस भी बनते हैं। इसलिए थोड़ा सा सावधान रहें और बहुत अच्छे ढंग से रहें, क्योंकि ग्रह अच्छा है तो अच्छे ढंग से रहें। ज़मीन खरीदना चाहते हैं खरीदिए, व्यापार बढ़ाना चाहते हैं बढ़ाइए, नया मोबाइल, गाड़ी कुछ लेना चाहते हैं लीजिए, सब कुछ यहाँ पर आपको मिल सकता है। परंतु सावधानी फिर भी रखिए, क्योंकि यहाँ पर बदनामी के योग भी बन रहे हैं, तो सावधानी रखना बहुत ही ज़रूरी है। और जो मैंने उपाय बताए हैं उनको कीजिए, क्योंकि उपाय करने से आपको लाभ, बहुत अधिक लाभ मिलेगा, बहुत अधिक सुख मिलेगा, शांति मिलेगी। यहाँ पर ये योग वैसे सभी राशियों के लिए अच्छा है। सभी राशियों के लोग यदि प्राइवेट पार्ट्स शुक्रवार के शुक्रवार दही से धो लें और शुक्रवार दही दान करें तो उनको लाभ मिलेगा। परंतु विशेष लाभ तुला राशि और वृष राशि को मिलने के यहाँ पर संकेत हैं, लेकिन इन दोनों की बदनामी होने के भी संकेत हैं, क्योंकि बहुत सारे शरारती तत्व शारीरिक आकर्षण की वजह से इनकी तरफ आकर्षित होंगे और संबंध बनाने का प्रयत्न करेंगे, जिससे कि बदनामी हो सकती है। और यदि तुला राशि में ऐसा होता है तो परिवार टूटने के कगार पर भी आ सकता है, यानी शादीशुदा लोगों को सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर यदि वो गलती करते हैं तो इस गलती का उनको हर्जाना अपने परिवार को टूटने से रोके बिना होगा, यानी परिवार टूटने के कगार पर खड़ा हो जाएगा। तो इसलिए सावधान रहें और जो मैंने उपाय बताए हैं कीजिए। यदि आपको कोई बहुत अहम प्रॉब्लम आ जाती है, मुख्य प्रॉब्लम आ जाती है, तो दही आप प्रतिदिन दान करना शुरू रेगुलर कर दीजिएगा और 800 ग्राम कर दीजिएगा। और सफ़ेद वस्त्र, सफ़ेद वस्त्र या तो किसी विधवा औरत को दे दीजिएगा या किसी पुजारी पंडित को दे दीजिएगा।
यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कीजिए।
तो अब मैं यहाँ विश्राम लूँगा। यदि आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो भी कीजिए, क्योंकि लाइक करने से हम जो गिफ्ट निकालते हैं वो आपको मिलेगा, जो हम सिर्फ अपने सब्सक्राइबर को देते हैं या जो लाइक करते हैं उनको देते हैं, और जो लाइक करते हैं फिर उसमें से गिफ्ट निकाला जाता है वो उनको दिया जाता है। और दूसरा, आप यदि जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कीजिए, उसकी फ़ीस होती है, फ़ीस हम गरीबों के लिए लेते हैं। फ़ोन मत कीजिए, फ़ोन यहाँ कोई नहीं उठाता है।